हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको geometry के Plane के बारे में बताऊंगा। In math a plane has no boundary. It is two dimensional flat surface having length and breadth endlessly. जो Plane होता है वो टू डायमेंशनल का होता है और फ्लैट सरफेस होता है, इसकी बस लेंथ और ब्रेथ होती है। तो और ये कितना भी बड़ा हो सकता है, इसलिए इसकी कोई बाउंड्री भी नहीं होती है। Plane कितना भी बड़ा हो सकता है। तो जैसे कि ये बुक के पेज है, तो ये एक Plane तो नहीं है, पर इसको हम Plane की तरह एज्यूम कर सकते हैं। ये एक Plane के पार्ट है, जैसे कि ये पेज है तो एक अलग Plane का पार्ट है, ये अलग है, ये अलग है, सब अलग-अलग प्लेन्स हैं। और यहाँ पे जैसे कि हमने एक Plane का फिगर बनाया है और हम ऐसे एरो बनाते हैं तो इससे पता चलता है कि इसकी कोई बाउंड्री नहीं है, ये बहुत कितने भी बड़े हो सकते हैं, है ना। और फिर ये parallel प्लेन्स हैं, ये दो Plane हैं जो कि कभी एक दूसरे से टच नहीं करेंगे, तो इसको हम parallel plane कहेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने intersecting plane बनाया है। ये देखिए यहाँ पे दो प्लेन्स हैं, तो ये दूस-, एक दूसरे को काट रहे हैं। तो जब ये काट रहे हैं तो यहाँ पे एक लाइन सी बन रही है, इसको हम कहते हैं इंटरसेक्टिंग लाइन। इसका मतलब है कि जब दो Plane एक दूसरे को काटते हैं तो एक लाइन बनती है जिसको हम कहते हैं intersecting line. So thanks for watching this video. Please like, share and subscribe.